HELLO FRIENDS, कैसे हो आप सभी। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, मैं विष्णु दत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel RK EXAM CRACKER पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए करंट अफेयर्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं और ये टॉपिक है आईपीएल, जो INDIAN PREMIER LEAGUE का टूर्नामेंट है 2020 का, वो भी करंट में चल ही रहा है और ये काफ़ी चर्चा में है। तो फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर्स का टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे अभी जो आने वाले जो कंपटीशन एग्जाम्स हैं उन सभी में यहाँ से क्वेश्चन आने हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं यहाँ पे कवर करूँगा। जो भी इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं वो हम यहाँ पर सभी कवर करेंगे और इनके बाहर कोई क्वेश्चन भी किसी एग्जाम में नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं। और फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, उससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ के बारे में जल्द ही नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आइए फ्रेंड्स, इस टॉपिक से रिलेटेड जितने क्वेश्चन मिलते हैं उनको कवर करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, आईपीएल जो 2020 है, 2020 का आईपीएल है, वो कौन से कंट्री में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, कौन से देश में उसको आयोजित किया जा रहा है? तो आंसर होगा UAE, यूनाइटेड अरब अमीरात में ये अभी टूर्नामेंट चल रहा है करंट में। जो IPL 2020 है वो कौन सा एडिशन होगा इस आईपीएल टूर्नामेंट का, कौन सा संस्करण होगा? हिंदी में एडिशन को संस्करण बोलते हैं हम। तो ये होगा थर्टींथ एडिशन, 12 बार पहले हो चुका है, अभी 13वां है ये इसका edition. Next, sponsor company of IPL 2020, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो स्पॉन्सर कंपनी है 2020 के आईपीएल की वो है DREAM 11 और ये इंडियन कंपनी है। Next, DREAM 11 got the sponsorship in what amount, कितनी अमाउंट में, कितने पैसे में जो है DREAM 11 को स्पॉन्सरशिप मिली है? आंसर होगा 222 करोड़ में। DREAM 11 है जो, उसने कौन सी कंपनी को रिप्लेस किया है, मतलब इससे पहले जो आईपीएल की स्पॉन्सर थी कंपनी वो कौन सी थी, इसने किसको रिप्लेस किया? तो याद रखेंगे वीवो कंपनी थी और ये एक चाइनीज कंपनी थी। DREAM 11 is which type company, ये किस टाइप की कंपनी है DREAM 11? तो आंसर होगा ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म, ये एक जो ऑनलाइन गेमिंग का प्लेटफॉर्म है। पूछा गया जो IPL 2020 के मैचेज हैं जिनका शेड्यूल जारी हो चुका है वो कौन सी डेट से कौन सी डेट के बीच होंगे? आंसर होगा ये 19 सितंबर से स्टार्ट होंगे और जो फाइनल मैच खेला जाएगा वो 10 नवंबर को होगा। तो 19 सितंबर से 10 नवंबर 2020 के बीच ये मैच खेले जाएंगे। टोटल कितनी टीम्स पार्टिसिपेट करेंगी IPL 2020 में? आंसर होगा 8 टीम्स, 8 टीमें भाग लेंगी इसमें।
Full form of IPL, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई एग्जाम्स में। जो फुल फॉर्म याद रखेंगे Indian sorry Indian Premier League. कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो आईपीएल ऑर्गेनाइज करता है इंडिया में? सही आंसर होगा BCCI. और BCCI की फुल फॉर्म भी याद रखेंगे, board of control for cricket in India. IPL है जो वो किस टाइप के मैचेज फॉर्मेट होते हैं इस टूर्नामेंट में? तो याद रखेंगे T twenty. T twenty means twenty twenty यानी बीस बीस ओवर के मैच होते हैं, T twenty match format. BCCI है जो कौन से ईयर में स्थापित किया गया था? आंसर होगा 1928 में। BCCI का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आंसर होगा मुंबई में। जो BCCI के प्रेजेंट चेयरमैन है, जो अभी हाल में अध्यक्ष हैं BCCI के, उनका नाम क्या है? आंसर होगा सौरव गांगुली जी, जिनको हम दादा के नाम से जानते हैं। BCCI के प्रेजेंट सेक्रेटरी कौन है? आंसर होगा जय शाह। और ये जो जय शाह हैं ये अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं इंडिया के, उनके बेटे हैं। जो करंट करेंसी है UAE की, जहाँ पे अभी मैच हो रहे हैं ये आईपीएल के, जो यूनाइटेड अरब अमीरात है, उसकी करेंसी मुद्रा क्या है? याद रखेंगे दिरहम। कैपिटल क्या है UAE की? आंसर होगा अबू धाबी। UAE है जो वो कौन से कॉन्टिनेंट में, कौन से महाद्वीप में स्थित है? आंसर होगा एशिया महाद्वीप में। जो प्रेजेंट प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति हैं UAE के, उनका क्या नाम है? याद रखेंगे खलीफा बिन जायद अल नाहयान। जो ICC है, जिसको इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नाम से जाना जाता है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? याद रखेंगे ये भी UAE में है, सॉरी UAE में है, जो कि दुबई में है। दुबई सिटी है, काफ़ी फेमस सिटी UAE का, वहाँ पे ICC का हेडक्वार्टर है। ICC है जो, उसको कौन से साल में स्थापित किया गया और किस नाम से? शुरू में जब स्थापित किया गया तो इसका नाम क्या था? तो आंसर होगा 1909, 1909 में इसको स्थापित किया गया और इसका नाम ICC था, लेकिन फुल फॉर्म थी जो वो थी इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। 1965 में ICC का क्या नाम रख दिया गया? आंसर होगा इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस ICC. देखिए इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस से इसका नाम 1965 में चेंज करके इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस रख दिया गया। जो हाल में ICC है, जिसको इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नाम से जानते हैं, वो नाम कब रखा गया इसका? आंसर होगा उन्नीस सौ नवासी में। देखिए पहले स्थापित किया गया था 1909 में इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस के नाम से, फिर 1965 में इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस और फिर उन्नीस सौ नवासी में फाइनली जो हम आजकल देखते हैं ICC इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसका नाम पड़ा। जो प्रेजेंट चेयरमैन है, जो हाल में अध्यक्ष है ICC के, उनका क्या नाम है? याद रखेंगे मनु साहनी।
पूछा गया है जो पहला एडिशन हुआ था, सबसे पहला जो एडिशन था आईपीएल का जब स्टार्ट हुआ था ये, तो उसमें फाइनल मैच कौन से स्टेडियम में खेला गया था? याद रखेंगे डीवाई पाटिल स्टेडियम मुंबई में। जो पहला एडिशन खेला गया था आईपीएल का, सॉरी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो पहला एडिशन स्टार्ट हुआ था आईपीएल तो कौन से साल में हुआ था? आंसर होगा 2008 में। जो आईपीएल का गेम होता है, टूर्नामेंट होता है, उसमें पर्पल कैप किस प्लेयर को दी जाती है? तो ये उस प्लेयर को दी जाती है जो मैक्सिमम मोस्ट विकेट्स लेता है। IPL 2019 में पर्पल कैप किन को मिली? आंसर होगा इमरान ताहिर को। उन्होंने 17 मैचेज में 26 विकेट लिए थे। जो आईपीएल है उसमें ऑरेंज कैप किस प्लेयर को दी जाती है? ये दी जाती है उस प्लेयर को जो सबसे ज़्यादा रन स्कोर करता है। IPL 2019 में ऑरेंज कैप किन को मिली? नाम याद रखेंगे डेविड वार्नर को। जो मुंबई इंडियंस की टीम है उसके ओनर कौन है, उसके मालिक कौन है? आंसर होगा मुकेश अंबानी और नीता अंबानी जी। जो DREAM 11 जो ये कंपनी है जो स्पॉन्सर बनी है IPL 2020 की, उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी। जो चेन्नई सुपर किंग्स की टीम है उसके ओनर कौन है? याद रखेंगे एन श्रीनिवास जी। जो आईपीएल की हिस्ट्री है, पूरे आईपीएल के इतिहास में सबसे पहला कैप्टन कौन बना है जिसने 100 मैच जीते हैं? आंसर होगा एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी। ऐसा पहला कौन सा बैट्समैन है पूरे आईपीएल इतिहास में जिसने 300 सिक्सेस, 300 छक्के लगाए हैं? आंसर होगा क्रिस गेल और ये वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं। टिल IPL 2019 यानी 2019 के आईपीएल तक सबसे ज़्यादा रन किसने स्कोर किए हैं पूरे आईपीएल में? आंसर होगा विराट कोहली। 2019 के आईपीएल तक सबसे ज़्यादा जो विकेट्स हैं वो किस प्लेयर ने लिए हैं? आंसर होगा लसित मलिंगा। जो 2019 के आईपीएल का फाइनल खेला गया वो कौन से स्टेडियम में खेला गया? Rajiv Gandhi sorry Rajiv Gandhi international stadium Hyderabad में। जो फाइनल मैच खेला गया 2019 का आईपीएल का, वो किन दो टीम्स के बीच खेला गया? आंसर होगा चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच। कौन सी टीम ने 2019 का फाइनल मैच जीता यानी आईपीएल टूर्नामेंट 2019 किसने जीता? आंसर होगा मुंबई इंडियंस ने। जो आईपीएल 2019 है उसमें मैन ऑफ the match कौन बने, यानी फाइनल मैच में जो मैन ऑफ the match रहे वो कौन से प्लेयर थे? आंसर होगा जसप्रीत बुमराह। जो आईपीएल 2019 है उसमें गेम चेंजर ऑफ टूर्नामेंट कौन से प्लेयर थे? आंसर होगा राहुल चाहर।
IPL 2019 में इमर्जिंग प्लेयर ऑफ सीजन कौन थे? शुभमन गिल। IPL 2019 में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर कौन बने? आंसर होगा आंद्रे रसल। IPL 2019 में सबसे जो मैक्सिमम फोर्स लगाए, चौके लगाए, वो किन्होंने लगाए? आंसर होगा शिखर धवन ने। IPL 2019 में जो स्टाइलिश प्लेयर ऑफ सीजन था वो कौन बने थे? आंसर होगा के एल राहुल। IPL 2019 में परफेक्ट कैच ऑफ सीजन किन्होंने लिया, किन्होंने ये परफेक्ट कैच पकड़ा था? आंसर होगा कैरोन पोलार्ड। जो DREAM 11 कंपनी है, जो कि स्पॉन्सर है IPL 2020 की, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आंसर होगा मुंबई में। जो DREAM 11 कंपनी है उसके फाउंडर्स कौन है, किन्होंने ये कंपनी बनाई? आंसर होगा हर्ष जैन और भावित सेठ। जो पहला मैच होगा IPL 2020 का वो कौन सी टीम्स के बीच होगा और अभी खेला भी जा चुका करंट में, तो ये आंसर होगा मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच। जो 2020 का आईपीएल है उसका ऑफिशियल डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर कौन सी कंपनी है या कौन से चैनल्स हैं? आंसर होगा डिज्नी और हॉटस्टार, डिज्नी प्लस हॉटस्टार। पहले अमेरिकन प्लेयर कौन से हैं जो IPL 2020 में भाग लेंगे, खेलेंगे? आंसर होगा अली खान। याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर चैनल होगा IPL 2020 का वो कौन सा चैनल है? आंसर होगा स्टार स्पोर्ट्स। जो मैक्सिमम टाइम आईपीएल का टूर्नामेंट है वो कौन सी टीम ने जीता है? याद रखेंगे मुंबई इंडियंस ने, और इन्होंने 4 बार जीता है ये टूर्नामेंट। जो मुंबई इंडियंस ने आईपीएल जीता है वो कौन कौन से ईयर्स में, कौन से सालों में जीता है? याद रखेंगे जो 4 टूर्नामेंट जीते हैं वो 2013, 2015, 2017 और 2019 में जीते हैं मुंबई इंडियंस ने। जो ऑफिशियल पार्टनर कंपनीज है IPL 2020 की कौन सी है वो? याद रखेंगे 3 कंपनी है, टाटा एल्ट्रोज, अनअकैडमी और क्रेड। जो अंपायर पार्टनर कंपनी है IPL 2020 की वो कौन सी है? आंसर होगा पेटीएम। जो BCCI है उसने ऑफिशियल पार्टनर किसको बनाया है IPL 2020 का? याद रखेंगे अनअकैडमी, और ये एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है। जो ऑफिशियल स्ट्रैटेजिक पार्टनर कंपनी है IPL 2020 की वो कौन सी कंपनी है? आंसर होगा सीएट, और ये एक टायर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये टायर्स बनाती है। जो आईपीएल की Delhi devil sorry Delhi Daredevils की टीम है उसका नया नाम क्या हो गया है? आंसर याद रखेंगे दिल्ली कैपिटल्स, यानी दिल्ली डेयरडेविल्स का नाम चेंज होके दिल्ली कैपिटल्स हो गया है। तो फ्रेंड्स, जितने भी हमारे इस आईपीएल टूर्नामेंट से रिलेटेड क्वेश्चन थे वो हमने यहाँ पर सभी कवर कर लिए। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इन क्वेश्चंस के बाहर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, इन्हीं क्वेश्चन में से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं उनमें यहाँ से क्वेश्चन जरूर आना है। देखिए स्पोर्ट्स से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं आजकल एग्जाम्स में, जो कि करंट अफेयर्स के सेक्शन से होते हैं और ये बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो इसलिए आप वीडियो को बार बार देखिए और इन क्वेश्चन को बिल्कुल रट लीजिए। और फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच भी शेयर कीजिए। ऐसे ही ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, उससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ के बारे में नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे क्वेश्चंस और अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you.